नमस्कार आपने ग्रैप पंचारी राज न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचल के जलगाव में उपचार के लिए लेकर गए ये सभी ग्रामें अलग-अलग गावों में घर के बाहर सो रहे थे तभी एक पागल भेडिये ने आतंक मचाते हुए अचानक खमला कर दिया हलाके जिलास्पताल खरगावन में भटी सभी नौ लोगों को खत्रे से बाहर बताया जा रहा है भेडिये के पागल होने का अंदेशा व्रक्त किया जा रहा है मौके पर वन विभाग की टीम भी पागल भेडी की सर्चिंग में चुट गई है लिमर्डिया गाटग्याम और खड़किया नंदी गाव की इखटना है ये सभी ग्राम खरगावन जिले की महराश के सीमा वर्टी गाव से लगे हुए हैं मौके पर चैनपूर थाना चेत्र पुलिस भी पहुच गई जिलासपताल के सर्जन डॉक्टर विनाए वासकले ने बताया कि नौ खायलों को जिलासपताल में उप्चार के लिए लाया गया है सभी का प्रात्मे को उप्चार किया गया है सभी के हालत खत्रे से बाहर है आमें जोगडियां का कहना है कि हमारे गाव में चार-पांच लोगों को भेडिये ने काट लिया है, दूसरे गाव के लोगों को भी काट लिया था जिन्हें महराष्ट के जलगाव के अस्पताल में ले जाया गया है जन्न वार काई थे हमको कही मालों राद में काई कुत्ता जानिया यूँ तो पाइज को लाए इनको कान लाया पट्टी मट्टी को लाए उदर दूसरे वह गां के वह काल निको गिया तुला भरान खुंडिया का वह घर पर गुया उसर जारक कम काटा है करीबन नो मरीज आये हैं छेडिया गाओं के हैं भेडिये ने काट लिया है बाकी सभी सामाने स्तिती में है एंटी रेविस वैक्सिन लग चुका है जो प्राथ में कुप्चार है वो चल रहा है बाकी सब इस्तिती सामान नहीं है कि क्या सब्सक्राइब को जंगी पागल होगा है जब जंगली जानवर हो सकता है बेडी बेडिये के काटने का है गर्मी की वज़े से हो सकता है ठीक और कुछ गंभीर तो नहीं कोई गंभीर नहीं है जिला इस्पिताल में इलाज चल रहा है जो रात में कुप्चार होता है वो सब दिया जा चुका है रेबीस वैक्सिन भी लग गया है उनको इम्मिनोगलोवेन भी लग गया है बाकी मरीज सामान नेस्तिती मैं सभी डॉक्टर विनेवास कले कि दी खबर अच्छी लगी होता हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शियर करते रही है किसी भी प्रकार की खबर बिष्टाचार घटना की जानकारी देनी हो तो नीचे लेके नंबरों पर संपत करें